नमस्कार दोस्तों, स्टॉक स्पेसिफिक एनालिसिस में बात करेंगे कंपनी का जिसका नाम है नेस्को। और नेस्को में ऐसा चार्ट में देखने को आती है जो किसमें अभी जो कहते हैं इसको स्टॉक्स यहाँ से चांस जो है ऊपर की तरफ रिएक्शंस करने के आसार पे बैठा है। और रिजल्ट अभी आया नहीं है, रिजल्ट के रिएक्शंस के से पहले ही थोड़ा सा अट्रैक्टिव हो रहा है मार्केट में। और मार्केट में क्या कहने के लिए इसमें देखूँ तो एक फोरकास्ट के बेसिस पे इसमें दिखती है जो यहाँ पे अभी लोगों ने होल्ड किया हुआ है स्टॉक को। यहाँ खरीदारी और बिकवाली भी थोड़ी कम रिएक्शन से चल रही है और होल्ड का परसेंटेज काफ़ी ज़्यादा रहा है। इसकी बात करते हैं क्योंकि स्टॉक में करीब आधा परसेंट से ज़्यादा की उछाल आई थी लास्ट ट्रेडिंग सेशन में। स्टॉक आठ सौ छियासठ के आसपास ट्रेड कर रहा था। क्या है स्टॉक की स्पेसिफिक हम जानने के प्रयास करते हैं। कंपनी क्या करती है, कंपनी की लिखती है believe the possibility are endless and ये इंजीनियरिंग वाले सर्विस प्रोवाइड करती है, जिसमें देखो इसका और बिजनेस इवेंट मैनेजमेंट है, हॉस्पिटलिटी है, रियल एस्टेट्स एंड इंफ्रास्ट्रक्चर्स के काम करती है और इसके वेबसाइट्स पे सारे इन्फॉर्मेशंस हैं। वैसे इस ये जो हम इंफॉर्मेशन शेयर कर रहे हैं ये बेसिकली फंडामेंटल्स के अंदर आती है। कंपनी का क्या आ, काम है, क्या क्या करती है कंपनी। इसमें पहला नाम आता है एग्जीबिशंस का, एग्जीबिशन करती है कंपनी। दूसरा मैनेजमेंट और इवेंट का काम करती है। इसकी स्टॉक में देखूँ बावन की हाई की बात करें तो नौ सौ तैंतीस पे था, लो की बात करें तो पाँच सौ पचपन पे था। नियरली देखें तो चार सौ रुपये के आसपास जंप किया था स्टॉक्स पिछले एक साल में। तो ये जंप तो है एक स्टेबिलिटी के साथ जंप किया, इसमें बड़ी फेर बदल नहीं हुआ है। फेस वैल्यू दो रुपये का है स्टॉक का। इसका डाइवर्सिफाइड कमर्शियल सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, जिसमें एक साल के डेटा में तो हमने चार्ट में देखा इसका जो स्टेबिलिटी नज़र आती है। पिछले पाँच दिन के चार्ट में देखने को आती है जो स्टॉक ने अभी रिजल्ट से पहले इसमें थोड़ा सा जंप आने की उम्मीद ज़्यादा करता है और एक महीने के चार्ट में जो गिरा था उसको जंप करते हुए आगे निकल चुका है। तीन महीने के चार्ट में देखने में आती है जो कई बार स्टॉक में गिरावट आई और गिरावट जब आई है तो लंबी गिरावट आई, नौ सौ इक्यानवे के आसपास से जब लुढ़का था तो सात सौ छियासठ पे आ गया था। ये बड़ी लंबी गिरावट थी। अब किस वजह से गिरावट होती है मार्केट में आप सबको पता होता है। मार्केट का रिएक्शंस, मार्केट का रिस्क कुछ अलग होता है। छः महीने के डेटा बेसिस में नज़र आती है जो स्टॉक ने एक स्टेबिलिटी दर्ज की है। एक साल में डेटा में तो देखती है कम्प्लीटली स्टेबिलिटी ही नज़र आती है। इसको यदि हम कुछ नया अनाउंसमेंट के देखें जहाँ पे कंपनी का कुछ हुआ हो ऐसा, तो अभी रिसेंटली इसमें इक्कीस तारीख को देखा हूँ तो सीनियर जो मैनेजमेंट थे उनका रिजाइन हुआ है। इसमें अभी रिजल्ट का भी कुछ बोर्ड मीटिंग का कुछ अपडेट यहाँ पे नहीं दिख रहा है, लेकिन उससे पहले ही इसमें रिएक्शंस चल रहा है। अब ये हो सकता है रिजाइन करने के बाद डिजाइन उन्होंने इक्कीस तारीख का अपडेट किया, इक्कीस तारीख के बाद का डेटा क्या निकल के आती है, तो रिसेंटली निकल के आती है इक्कीस तारीख के बाद क्या हुआ है एक में। तो अभी पिछले एक महीने में देखूँ इक्कीस तारीख को, उन्नीस को और इक्कीस को, इक्कीस को जब मार्केट में इनका डिजाइन होता है उसके बाद इसमें रिएक्शंस जो है चेंज होता था और हो सकता है इनके रिजाइनेशन से उनका कुछ कनेक्शन हो, जो कि मैनेजमेंट को ऐसा कुछ शेयर होल्डर को ऐसा लगता हो जो उनकी मैनेजमेंट में कुछ कमियां हैं जिसकी वजह से मार्केट पहले नीचे पायदान पे था, अब धीरे धीरे उछलना चालू किया है। इसकी कॉर्पोरेट एक्शन की बात करें तो कंपनी डिविडेंड पेइंग कंपनी है, तो इसमें उन्होंने इसका जो ट्रैक रिकॉर्ड देखने में आती है वो जुलाई और अगस्त के आसपास डिविडेंड पे करती है। तो जुलाई में इस पर अभी इसका रिजल्ट जब आएगा उसके बाद डिविडेंड भी देगी कंपनी। तो इसका देखें तो साढ़े चार रुपये के आसपास का डिविडेंड भी दिया है, फाइनल डिविडेंड हर साल साढ़े चार रुपये तीन रुपये के हिसाब से हर साल कुछ ना कुछ इंक्रीज करता जा रहा है। ये भी एक अच्छी है जो हम पे शेयर होल्डर को घेर के रखने वाली बातें होती है अपनी पोजीशन को बिल्डअप करते हुए। जो रिजल्ट की पार्ट निकल के आती है दिसंबर तक रिजल्ट वाले में, उसमें थोड़ा सा इंक्रीज है, लेकिन इसको देखें यदि एक सौ चौहत्तर करोड़ से चेंज होकर एक सौ सैंतालीस, एक सौ सतहत्तर करोड़ पे जाती है। नेट प्रॉफिट करीब सतासी करोड़ से चेंज होकर करीब तिरानवे करोड़ पे जाती है। तो ये दोनों चीज़ें रेवेन्यू बेस और नेट नेट प्रॉफिट के बेसिस पे दोनों पे इंक्रीज इंक्रीज दिखती है, डेफिसिट नहीं दिखती है। यदि इसको नेट प्रॉफिट मार्जिन की भी देखें तो कभी पचास परसेंट चेंज होकर बावन परसेंट पर जाती है, ये भी थोड़ी सी अच्छी। इसलिए फंडामेंटल्स में स्ट्रॉन्ग पोजीशन दिखते हैं कंपनी का, ऐसा कोई नहीं दिखता फंडामेंटल्स के अंदर। जो फंडामेंटल्स का पार्ट है दोस्तों, इसमें से थोड़ा सा ही कवर होता है, जो कि रिवेन्यू मॉडल्स और इसका बैलेंस शीट के मॉडल ये हम नहीं जा पाते हैं, क्योंकि इसमें नहीं तो फिर वो काफ़ी लंबा हो जाएगा और आप सोचेंगे हम बोरिंग वाला टॉपिक्स में ला आ चुके हैं। उसके लिए भी हम एक जब स्टडी करेंगे इसके बाद जब दोबारा जब हम आएंगे तो इसमें कम्प्लीटली देखेंगे। अभी इसमें जो रिजल्ट की पार्ट में दूसरी चीज़ देखें क्वार्टरली टू क्वार्टरली का, तो इसमें कंसोलिडेटेड के हिसाब से देखें, क्योंकि कंपनी स्टैंड लोन के हिसाब से बीएसई पे डेटा है और कंसोलिडेटेड के हिसाब से देखें तो कंपनी का क्या निकल के आता है। कंपनी निकल के आता है जो इसमें सेल्स का revenue back to back increase किया है, हमेशा इंक्रीज किया है, करीब एक सौ सत्तावन करोड़, एक सौ सैंतीस करोड़, एक सौ पचहत्तर करोड़, एक सौ अठहत्तर करोड़ तक अभी आया है। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करूँ तो वो भी काफ़ी बैक टू बैक जो है वो प्रॉफिट ही दे रही, क्योंकि छियासी करोड़, एक सौ नौ करोड़, एक सौ चौदह करोड़ पे आती है। इसकी वजह से ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की बात करूँ तो वो भी करीब चौंसठ परसेंट तक इंक्रीज करता है। हाँ, एक टाइम में कभी इकहत्तर परसेंट हुआ करता था, लेकिन वहाँ प्रॉफिट के पार्ट भी थोड़ा कम था, एक सौ एक करोड़ के आसपास था। नेट प्रॉफिट की बात करें तो ये भी जो है पिछले इससे पहले कभी भी इस तरह के प्रॉफिट नहीं आया था, जिसका भी दिसंबर में प्रॉफिट आया था। यदि इस इसी तरह के प्रॉफिट आते रहें तो नियरली दस, दस परसेंट के आसपास का जंप देखने को मिलती है। अ, अट्ठासी, पाँच परसेंट के आसपास की जंप देखने को मिलती है इसमें। तो पाँच परसेंट के हिसाब से यदि देखें तो उसमें थोड़ा सा जो लेबल्स हैं ग्रो का, प्रॉफिट का, वो थोड़ा सा कम दिखता है। जिसको एक्सपेक्टेशन है मार्केट को अभी कम से कम दस से बारह परसेंट का ग्रो होना चाहिए क्वार्टर टू क्वार्टर हिसाब से। शेयर होल्डिंग की बात करें तो यहाँ पे करीब अड़सठ उनहत्तर परसेंट के आसपास जो होल्डिंग है वो प्रमोटर के पास है और जो पब्लिक के पास होल्डिंग है वो नियरली इकतीस परसेंट के आसपास की पोजीशंस है। तो इकतीस परसेंट में ये भी हम जानने के प्रयास करते रहते हैं इकतीस परसेंट में कौन से बड़े बिग बुल हैं। तो यहाँ पे जो पोजीशन अभी थोड़ा सा बिल्डअप हुआ है, जो थोड़ा फेरबदल चल रहा है, उसमें ये देखने को मिल रही है जो डीआई ने अपनी पोजीशन को थोड़ा सा हल्का किया है और एफआई ने पोजीशन को थोड़ा सा बढ़ाया है और रेस्ट जो बर्डन था वो चला गया, जो पब्लिक के पास था वो भी शिफ्ट होके चला जाता है कहाँ पे, एफआई के पास चला जाता है। तो यहाँ पे एफआई के पास करीब थ्री पॉइंट टू परसेंट के आसपास पोजीशन थी, वहाँ पे three point five zero percent increase करती है। डीआई के पास जहाँ पे पोजीशन फोर पॉइंट वन फोर थी, वहाँ पे पोजीशन थोड़ा सा हल्का करके थ्री पॉइंट नाइन नाइन के आसपास रहती है। और जो पब्लिक के पास जो चौबीस पॉइंट के आसपास था वो उसमें थी थोड़ी सी कमी आई है। जो डी डी आई है, जिसमें डी आई में एक ही डी आई का नाम निकल के आता है वन पॉइंट सेवन सेवन में फ्रैंकलिन इंडिया का, जिनके पास नियरली one point seven two percent के पोजीशंस है। दूसरा पब्लिक में देखो तो पब्लिक में कोई एक नाम निकल के आता है investor investment investor education protection fund, इसमें वन पॉइंट सेवन जीरो परसेंट का होल्डिंग है। बाकी जो होल्डिंग्स है वो आम लोगों के पास है। इसमें आई पी एफ में position by back to back increase करता जाता है। तो इसके लिए आप समझ सकते हैं क्या हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे जो चार्ट देखने से लगता है कि अब यहाँ पे अभी यहाँ से मोमेंटल्स हो सकता है, क्योंकि अभी रिजनेशन के बाद इसमें जब से रिजनेशन हुआ तब से स्टॉक में बैक टू बैक जंप देखने को मिल रहा है। जबकि इसका एनालिसिस वाले पार्ट को देखें तो ऐसा लगता है स्टॉक ने पिछले दस सालों में हार्डली तीन सौ चौवन, तीन सौ बिरानवे अर्थात चार सौ परसेंट का जंप किया। छः पाँच साल में चौहत्तर परसेंट जंप करता है, तीन साल। दोस्तों ये मैं हमेशा कहता हूँ, ये जो परसेंटेज ऑफ चेंज है ये एक कट ऑफ पीरियड का होता है। जैसे दस साल पहले जो क्लोजिंग प्राइस था, आज का क्लोजिंग प्राइस है, उसको दोनों को डिफरेंस करने के बाद जो डिफरेंस आती है उसके ऊपर जो गेन या लॉस निकलता है वही यहाँ पे परसेंटेज दिखती है, जिसमें पिछले दस साल में इसमें छः सौ नब्बे रुपये का इंक्रीज किया स्टॉक रेंज में, जो कि तीन सौ बिरानवे परसेंट होती है। पाँच साल में चौहत्तर परसेंट इंक्रीज करता है, तीन साल में चौहत्तर परसेंट इंक्रीज करता है, दो साल में इक्यावन परसेंट इंक्रीज करता है, एक साल में छप्पन परसेंट बढ़ता है। और इसको यदि देखें कंपेयर करते हुए सेंसेक्स से, तो सेंसेक्स इससे कई गुना बढ़ गया है, जो कि पाँच साल के दौरान देखूँ तो। उससे पहले यदि इसको छः महीने में देखो तो चौंतीस परसेंट बढ़ती है, तीन महीने में देखो तो दो परसेंट के आसपास, लेकिन सेंसेक्स काफ़ी इंक्रीज करता है। एक महीने में चार चार परसेंट, दो सप्ताह, ये मैंने कहा ना अभी ट्रेंडिंग का माहौल चल रहा है इस स्टॉक में।
तीन महीने में भी दो परसेंट तीन परसेंट गिरा चढ़ा है, तो एक महीने में करीब साढ़े चार परसेंट चढ़ा है। दो सप्ताह में देखिए तो करीब छः परसेंट इंक्रीज कर चुका है और एक सप्ताह में करीब नियर अबाउट तो पाँच परसेंट के आसपास जाके खड़ी हो गई, जबकि सेंसेक्स ने केबल और केबल एक सप्ताह में एक परसेंट का इंक्रीज करता है और इस स्टॉक में पाँच परसेंट के आसपास का वृद्धि हो जाता है। तो ये इसके स्टॉक में थोड़ा सा पॉजिटिव भी रहा है, कुछ नेगेटिव भी रहा है, कुछ पॉजिटिव। हम इसको फंडामेंटल टेक्निकल को समझने का प्रयास किया है। इसके पीयर्स कंपनी का भी चर्चा करेंगे कभी, क्योंकि पीयर्स कंपनी में देखें तो डीएलएफ है, गोदरेज है, इसके साथ साथ फोनिक्स है, प्रेस्टीज है। डीएलएफ पे हमने ऑलरेडी स्टडी किया हुआ है, गोदरेज प्रॉपर्टी पे हमने ऑलरेडी स्टडी किया हुआ है, ब्रिगेड पे ऑलरेडी किया हुआ है, सिग्नेचर ग्लोबल मेरा पेंडिंग है और ओबराइस रियल्टी पेंडिंग है, इस पर भी हम स्टडी करेंगे। इसका एनालिसिस पार्ट देखें कंपनी में तो company has reduce debts. Company कहती है हमने अपने डेट्स को कम किया है और कंपनी जो ऑलमोस्ट डेट्स फ्री हो चुकी है। तो यहाँ पे ये दोनों चीज़ें इसके लिए पॉजिटिव वाइब्रेशंस क्रिएट करती है। Company has expected a give good quarter, इस क्वार्टर में गो कुछ अच्छा परफॉर्मेंस करे ऐसा नज़र आता है। और इसको यदि कंसोलिडेटेड देखा देखता है तो company has delivered a poor sales, जो हमने ऑलरेडी ही दिखा था, जो सेल्स रेवेन्यू था उसका लेवल थोड़ा सा पुअर दिखता है ओवर लास्ट फाइव ईयर में। लेकिन इसका इक्विटी में देखो तो वो भी लो रिटर्न दिखती है यहाँ पे, नियर अबाउट तीन साल के डेटाबेस में चौदह परसेंट के आसपास दिखती है। लेकिन कंपनी हैज़ ए डिविडेंड तो लो लो पेमेंट देती है डिविडेंड का एक पार्ट, तो यहाँ पे कुछ चीज़ें तो पॉजिटिव भी है, जबकि डेट्स फ्री कर रही है कंपनी। डेट्स फ्री होने से क्या होगा, आगे इसका जो जो एक लायबिलिटी थी वो ख़त्म हो जाएगा, जिसकी वजह से इसका कंपनी का ग्रोथ और इंक्रीज कर सकता है। अभी नया ट्रेंड यही चलता है, डेट्स फ्री होना चाहिए कंपनी का। यहाँ पे हमने बात किया जिसको अभी आ, आ, हमने स्टडी किया नेस्को लिमिटेड को, आ, जो कि कंपनी इंजीनियरिंग और एग्जीबिशंस और इवेंट वाली सर्विस प्रोवाइड करती है। Thank you so much for joining here. यदि वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।